हे दोस्तों welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आपको DEMAT account ओपनिंग के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करके लिंक पे क्लिक करना है और DEMAT account ओपन करके आप TRADING कर सकते हैं। तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर और आज की डेट में दोस्तों इंडिया का क्वार्टर टू का GDP डेटा रिलीज हो चुका है और GDP यहाँ पे क्वार्टरली बहुत ही शानदार रिकवर होते हुए भी नज़र आया है। और दोस्तों अभी इंडियन STOCK MARKET यानी भारतीय शेयर बाजार भी अपने ऑल टाइम पीक के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम ये पूरा का पूरा न्यूज़ GDP का न्यूज़ बारीकी से चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ nifty 50 जो इंडियन share Market का सबसे मेन इंडाइसिस है, nifty 50 का अगला टारगेट सपोर्ट क्या हो सकता है, इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये न्यूज़ है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर 2020, आज का पाँच बज के चालीस मिनट पे ये न्यूज़ लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों। हेडलाइन भी देख लेंगे, हेडलाइन है यहाँ पे आप देख सकते हैं Q two G M P data यानी quarter two GDP data live update, India's GDP contract, शब्द के ऊपर ध्यान देना दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट यानी श्रिंक हो गया, कम हो गया by 7.5% in second quarter of financial year 2021, यानी India GDP सेकेंड क्वार्टर में 7.5% डाउन हो गया। बट अगर आप क्वार्टर वन के साथ कंपेयर करोगे तो यहाँ पे आप दिखाता हूँ आपको दोस्तों, क्वार्टर वन में, क्वार्टर वन पे भी डाउन था। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर वन पे, अ, Q one financial year twenty one पे इंडिया का जो GDP आया था नियरली डाउन हुआ था, 24% के करीब कॉन्ट्रैक्ट हुआ था। यानी क्वार्टर वन पे मैं आपको यहाँ पे लिख के समझाता हूँ, क्वार्टर वन पे इंडिया का GDP था माइनस यानी डाउन था, उस टाइम पे भी डाउन था, डाउन था कितना 24%। और क्वार्टर टू में दोस्तों यही GDP आज भी डाउन है, सेकेंड क्वार्टर में भी डाउन है, यानी जुलाई अगस्त सितंबर, ये सितंबर क्वार्टर में भी डाउन है। बट डाउन अगर आप देखोगे तो 7.5% है, यानी जहां पे क्वार्टर वन पे 24% डाउन था वहां पे क्वार्टर टू पे 7.5% हो गया, यानी बहुत ही बढ़िया रिकवर किया दोस्तों। सीधा सीधा यहाँ पे 24% डाउन से तो एकदम डायरेक्टली मतलब, अ, ग्रोथ की तरफ तो नहीं जा सकते, एकदम पॉजिटिव नहीं हो सकता, बट हाँ बहुत ही बढ़िया शानदार तरीके से यहाँ पे रिकवर किया, इतना ही बोल सकता हूँ। तो ये न्यूज़ अगर मतलब आप कैसे देखोगे, आपका नज़रिए के ऊपर ये डिपेंड करता है। आप अगर इसको पॉजिटिवली देखोगे तो ये पॉजिटिव है, अगर नेगेटिवली देखोगे तो नेगेटिव है, बट मेरे ख्याल से ये बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है क्योंकि बाउंस बैक किया है। अगर आप परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करोगे तो ऑलमोस्ट 68%, अ, रिकवर किया है इंडिया का GDP, GDP, अ, क्वार्टर वन से क्वार्टर टू के कंपेयर करोगे तो।
तो दोस्तों अभी ये तो हमने GDP डेटा देख लिया, चलिए अभी थोड़ा STOCK MARKET के ऊपर चलते हैं। यह है निफ्टी का तीन महीने का चार्ट पैटर्न मैं आपके सामने लगाया हूँ। अभी जो यहाँ पे निफ्टी का जो आरएसआई लेवल चल रहा है 66.29 का, यानी बहुत ही यहाँ पे स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है निफ्टी। और निफ्टी आप देख सकते हैं तीन महीने में कितना शानदार ऊपर की तरफ बढ़ा है। यहाँ पे आप देखिए बीच में यहाँ पे सितंबर की एंड में ग्यारह हज़ार के नीचे आ गया था, उसके बाद से दोस्तों निफ्टी पीछे फुट मतलब पीछे मुड़ के नहीं देखा, कंसिस्टेंटली ऊपर की तरफ बढ़ता रहा एकदम, मतलब निफ्टी में बुल रन हुआ। और यहाँ पे आप छः महीने का चार्ट पैटर्न देखिए दोस्तों, छः महीने भी आपको दिखाई देगा निफ्टी एक सेम चार्ट पैटर्न फॉलो कर रहा है। यहाँ पे आप देखिए ठीक इसी चार्ट पैटर्न, यानी जंप हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे नीचे की तरफ आ रहा है, फिर से जंप हुआ, फिर से नीचे की तरफ, फिर वहाँ पे जब जंप आया उसका पहले वाला जो हाई था उसको क्रॉस करके ऊपर निकल गया, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन हुआ, फिर ऊपर की तरफ निकल गया। बट अभी मुझे लगता है निफ्टी में थोड़ा सा करेक्शन हो सकता है। अगर करेक्शन हुआ तो अगला सपोर्ट, सपोर्ट होगा निफ्टी के लिए, वो होगा, मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ, बारह हज़ार आठ सौ पचास का लेवल। ये लेवल अगर टूट गया, इसके नीचे निफ्टी का जो सपोर्ट आएगा बारह हज़ार छः सौ का लेवल। बारह हज़ार छः सौ का लेवल क्यों, ये भी आपको साथ बोल, बोलूँगा दोस्तों। और बारह हज़ार आठ सौ पचास का लेवल दोस्तों आपने कुछ दिन से ही देखा निफ्टी वहाँ पे बढ़िया सपोर्ट ले रहा था, क्योंकि कल यानी, अ, थर्सडे के दिन भी मार्केट थोड़ा स्टार्टिंग में डाउन था, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ठीक यही पोजीशन में बारह हज़ार आठ सौ पचास की आसपास यहाँ पे निफ्टी को अच्छा खासा सपोर्ट मिला। तो अगर फर्दर निफ्टी का जो, अ, बारह हज़ार छः सौ का लेवल टूट गया, जो इसका जो मैं बुलिंजर बैंड ओपन किया यहाँ पे, अभी आप देख सकते हैं कि निफ्टी का जो ब-, बुलिंजर बैंड का मिडिल बैंड कैलकुलेट हो रहा है बारह हज़ार छः सौ का लेवल। अगर ये बारह हज़ार छः सौ का लेवल भी क्रॉस कर गया तो नीचे मुझे लगता है बारह हज़ार चार सौ तक मैक्स टू मैक्स जा सकते हैं, उसके नीचे नहीं आएगा। क्योंकि जो पहले का रेजिस्टेंस था, यहाँ पे आप देखिए निफ्टी इसके पहले जब यहाँ पे फरवरी के स्टार्टिंग में बारह हज़ार पाँच सौ का लेवल क्रॉस करने की कोशिश किया, तब निफ्टी को यहाँ पे बारह हज़ार चार सौ साढ़े चार सौ पे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा। और उसके बाद पे तो यहाँ पे कोरोना वायरस के चलते चारों पूरा इंडिया पे लॉकडाउन था और यहाँ पे धड़ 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 करके गिरता चला गया। बट अगर मुझे अभी अगर आज की जो सिचुएशन है, अ, निफ्टी का, अगर गिरावट हुआ तो यहाँ पे बारह हज़ार चार सौ यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलेगा निफ्टी को, मुझे लगता है। बट अभी देखता है कि मेरे ख्याल से यहाँ पे बारह हज़ार छः सौ के ऊपर ही सपोर्ट मिल जाना चाहिए निफ्टी को, उसके नीचे नहीं आना चाहिए। तो और आगे का जो यहाँ पे सपोर्ट, अ, रेजिस्टेंस होगा निफ्टी के लिए वो होगा तेरह हज़ार के लेवल। आपने देखा भी है आज कल दो दो बार इसके पहले भी मतलब तेरह हज़ार के लेवल पे ऊपर क्लोजिंग भी दिया, बट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। तो इसका इमीडिएट जो टारगेट होगा वो होगा तेरह हज़ार की लेवल, सिर्फ तेरह हज़ार की लेवल टच नहीं, उसके ऊपर दो तीन दिन ट्रेड करना नॉर्मल, यानी सस्टेन करके वहाँ पे ट्रेड करना। तो दोस्तों अभी चलिए थोड़ा मैं यहाँ पे निफ्टी के ऊपर भी चलता हूँ आज के मैं nifty 50 का।
एनएससी की वेबसाइट के ऊपर चलता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे एनएससी की वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। आज निफ्टी आप देख सकते हैं थोड़ा सा ऑलमोस्ट फ्लैट आप मान के चल सकते हैं कि क्लोजिंग दिया, minus zero point one four percent की आज डाउन था मार्केट। और अगर आप सेक्टरल वाइज देखोगे तो आपको नज़र आएगा कि मोस्टली सेक्टर में आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, निफ्टी बैंक से लेके Nifty auto, Nifty finance service, Nifty FMCG, Nifty IT service को यहाँ पे छोड़ के Nifty media, metal, pharma, PSU, private bank, realty sector, हर एक सेक्टर आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। उसमें सबसे ज़्यादा जो तेज़ी था यहाँ पे पीएसयू बैंक में, और यहाँ पे अगर आप देखो तो निफ्टी ऑटो में आज ऑटो सेक्टर काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका जो टॉप गेनर लिस्ट में दो ऑटो सेक्टर का स्टॉक नज़र आएगा, टाटा मोटर्स एंड बजाज ऑटो। तो आज निफ्टी ऑटो बढ़िया चला है मार्केट में। और जो टॉप लूज़र की यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एफएमसीजी सेक्टर थोड़ा सा डाउन था। यहाँ पे देख सकते हैं Nestle India, power grid, JSW steel, Shree cement, HL tech, ये थोड़ा सा डाउन चल रहा था आज। तो दोस्तों ये था आज का निफ्टी का टारगेट एंड निफ्टी का अगला सब मतलब रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट जो जो मिलना था आपके साथ शेयर कर दिया। और आज ये जो GDP डेटा का न्यूज़ आया ये तो मेरे ख्याल से बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है इंडिया एंड पूरे इंडियंस के लिए भी, क्योंकि बहुत ही बढ़िया शानदार रिकवर किया है इंडिया क्वार्टर टू में, सितंबर क्वार्टर में, और अभी नेक्स्ट दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आएगा उसके अभी देर लेट है, बट मेरे ख्याल से दिसंबर क्वार्टर में यहाँ पे पॉजिटिव ग्रोथ दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।